Amdavadtak में आपका स्वागत है। आज हम आपके समक्ष फिर से हाजिर हैं ग्रहों के साथ तर्कों की बात शो में। तो आइए आज हम फिर से बात करते हैं हमारे astrologer bhavesh n pattni जी के साथ। भावेश जी, अ, जन्म का वार जिस हिसाब से होता है, क्या उस हिसाब से इंसान के ग्रह कार्य करते हैं? जन्म के वार का क्या महत्व होता है?
जन्म का जो वार होता है वो काफ़ी महत्वपूर्ण अंग है। पंचांग के पाँच मुख्य अंग हैं: तिथि, वार, नक्षत्र, करण और योग। हम देखते हैं कि किस दिन अगर व्यक्ति का जन्म हुआ है तो उसकी पर्सनालिटी कैसी होती है। इस चीज़ का मुहूर्त में भी काफ़ी उपयोग होता है, लेकिन उसके बारे में फिर किसी एपिसोड में बात करेंगे। फिलहाल हम इंसान के जन्म के साथ जुड़ी हुई जो बात है वो करते हैं। अगर किसी का जन्म रविवार के दिन हुआ है तो वो व्यक्ति आराम प्रिय होने की पूरी संभावनाएँ हैं, क्योंकि रविवार वो सूर्य से प्रभावित है और सूर्य यानी कि ग्रहों में राजा, तो उन्हें आराम पसंद होता है। वो लोग आराम प्रिय होते हैं, प्रमादी भी आप कह सकते हैं, लेकिन प्रमादी और किसी वार को जन्म लेने वाले व्यक्ति ज़्यादा होते हैं, इसलिए इन्हें हम आराम प्रिय कहेंगे। तो रविवार के दिन जिनका जन्म होता है वो लोग काफ़ी इन्फ्लुएंशियल हो सकते हैं और साथ में वो आराम प्रिय भी हो सकते हैं। वो लोग दूसरे लोगों पर प्रभाव छोड़ना पसंद करते हैं। उन लोगों का स्वभाव थोड़ा सा तेज़ हो सकता है। उनके काम में, उनके रूटीन में कोई दखलंदाजी करे ये उन्हें पसंद नहीं होता, और उनकी पर्सनालिटी के बारे में भी कोई ओपिनियन दे तो वो भी उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद नहीं होता। लेकिन तारीफ़ करो तो वो लोग जल्दी मान जाते हैं। आपको अगर उनसे काम निकलवाना हो तो आपको उनकी तारीफ़ करनी चाहिए। रविवार के दिन जिनका जन्म हुआ होता है वो सामान्यतः ऊँचा ओहदा प्रिफर करते हैं, और अगर वो किसी को रिपोर्ट करने वाली पोजीशन में है, इवन एट फैमिली लेवल, अगर वो किसी को रिपोर्ट करने वाली पोजीशन में है तो उन्हें खुद अच्छा नहीं लगता, क्योंकि वो मानते हैं कि उनकी खुद की फ्रीडम सर्वोपरि है। सूर्य आग का गोला है और रविवार सूर्य से प्रभावित है, तो उन लोगों का गुस्सा सारे लोग सहन नहीं कर पाते, इसलिए उनके करीब जाने वाले लोगों में से कुछ ही लोग उनकी ज़िंदगी में टिक पाते हैं और बहुत सारे लोग दूर हो जाते हैं।
उन लोगों के स्वभाव में ये लाक्षणिकता होती है कि वो काफ़ी उदार दिल होते हैं और दूसरे लोगों को दान धर्म करना पसंद करते हैं। वो धर्म में बिलीव ना करते हों तो दूसरे लोगों को गिफ्ट देना पसंद करते हैं और वो दूसरे लोगों से अगर खुश हो जाते हैं तो उन लोगों को कुछ न कुछ देते रहते हैं, लेकिन अगर वो गुस्सा होते हैं तो उन्हें मनाना आसान नहीं होता। सूर्य से प्रभावित जो लोग होते हैं उन लोगों की एक और लाक्षणिकता ये होती है कि वो अपने रूटीन में बदलाव पसंद नहीं करते हैं। उनका तय किया हुआ रूटीन वो खुद फॉलो करना चाहते हैं और वो चाहते हैं कि दूसरे लोग भी उनका तय किया हुआ रूटीन ही फॉलो करें। सोमवार को जिनका जन्म हुआ है वो लोग चंद्र से प्रभावी होते हैं। चंद्रमा शीतल है, शांत है, इसलिए ऐसे लोग सामान्यतः शांत होते हैं, लेकिन मूड स्विंग्स का काफ़ी एक्सपीरियंस करते हैं। सोमवार को जिन लोगों का जन्म हुआ है उन लोगों का ऐसा भी होता है कि वो काफ़ी भावुक होते हैं, बहकावे में आ जाते हैं। They get carried away by the flow of excessive emotions. So ऐसा हो सकता है कि वो लोग भावुक होकर किसी की बातों में बह जाए, इमोशन में बह जाए और बाद में उन्हें पछतावा हो। ऐसे लोग ट्रैवलिंग ज़्यादा पसंद करते हैं और ऐसे लोग घूमने से भी थकते नहीं हैं, मतलब वो कभी भी ट्रैवलिंग के लिए रेडी होते हैं। उनका डे टू डे रूटीन काफ़ी टाइट हो, ऐसा हो सकता है। उन लोगों के जीवन में करीबी लोगों की जो मात्रा होती है वो बहुत ही ज़्यादा होती है। उनके जीवन में करीबी लोगों का महत्व बहुत ही ज़्यादा होता है और वो लोग हमेशा दूसरे लोगों को नर्चर करते हैं। जैसे कि ऐसे व्यक्ति होते हैं जिनका सोमवार को जन्म हुआ है, वो लोग हमेशा दूसरे लोगों को पूछते हैं, आपने खाना खाया, आपने चाय पी ली, आपकी तबीयत तो ठीक है ना। उन लोगों में नर्चरिंग क्वालिटी काफ़ी नेचुरल होती है और nurturing quality, mothering quality naturally होने की वजह से कभी-कभी वो दूसरे लोगों को ज़्यादा प्रोटेक्ट भी करते हैं या दूसरे लोगों की बेवजह चिंता बहुत ही ज़्यादा करते हैं। वो लोग भावुक होने की वजह से आसानी से लोगों की बात मान जाते हैं और अगर पुरुष का जन्म सोमवार को हुआ है तो हो सकता है कि वो लोग जल्दी से दूसरे लोगों के प्रभाव में आ जाए। जैसे कि रविवार का दिन है, रविवार के दिन जन्म अगर किसी स्त्री का हुआ है तो वो पुरुषों को या दूसरे लोगों को ज़्यादा प्रभावशाली लगेगी, ओवर पावरिंग लगेगी। ठीक उसी तरह सोमवार के दिन अगर पुरुष का जन्म हुआ है तो वो ज़्यादा भावुक है और पुरुषों की तरह नहीं सोचता या बिहेव नहीं करता, ऐसा भी माना जाता है। ओवरऑल सोमवार के दिन जन्म लेने वाले लोग काफ़ी इमोशनल होने की वजह से कभी-कभी धोखा भी खा लेते हैं।
मंगलवार के दिन अगर किसी का जन्म हुआ है तो वो लोग काफ़ी एक्टिव रहना पसंद करते हैं, हमेशा दूसरों की मदद करने के लिए तत्पर रहते हैं और वो लड़ायक वृत्ति के होने की संभावनाएँ ज़्यादा है। थोड़ा एग्रेसिव रहते हैं, व्हीकल फास्ट चलाते हैं, उनके दिमाग में ख्याल भी फास्ट आते हैं। सोमवार के दिन जन्म लेने वाले लोगों के दिमाग में भी ख्याल फास्ट आते हैं, लेकिन मंगलवार के दिन जन्म लेने वाले लोग क्विक डिसीजन मेकर्स होते हैं। उन लोगों को जब डिसीजन लेना होता है तो वो बहुत ज़्यादा पैरामीटर्स का इस्तेमाल नहीं करते हैं, तो नी जर्क रिएक्शन लेने की वजह से कभी-कभी वो जल्दबाजी में गलत निर्णय भी ले बैठते हैं। उन लोगों पर आप काउंट ऑन कर सकते हैं, भरोसा कर सकते हैं अगर आप किसी क्रिटिकल सिचुएशन में हैं तो। वो लोग काफ़ी तेज़ तर्रार होने की वजह से उन लोगों को ब्लड प्रेशर होने की संभावनाएँ बहुत ही ज़्यादा होती है। मंगलवार के दिन जन्म लेने वाले लोग यूँ अपने आप को भाग्यशाली मानते हैं, लेकिन संघर्षमय जीवन बिताते हैं और संघर्ष करते हैं तभी उनके भाग्य में निखार आता है। मंगलवार के दिन जन्म लेने वाले लोग भाग्यशाली होने के साथ-साथ, संघर्षशील होने के साथ-साथ ऐसा भी होता है कि वो बीमार कम पड़ते हैं, जिसकी वजह से उनकी एनर्जी बरकरार रहती है। वो लोग जिम या तो योगा करें तो उनका भाग्य और भी निखर उठता है। बुधवार के दिन जिनका जन्म हुआ है, wednesday को जिनका जन्म हुआ है, वो लोग काफ़ी कम्युनिकेटिव हो सकते हैं। उन लोगों को दूसरे लोगों के साथ कम्युनिकेट करना पसंद होता है। Communication is their primary need. Logic और एनालिसिस का बहुत इस्तेमाल करते हैं। उसके साथ साथ हो सकता है कि वो कभी डबल माइंड में रहे, यूँ करूँ या यूँ करूँ, मतलब वो Hamlet kind of mental condition कहते हैं ना, उसका सामना वो करते हैं। चीज़ों को दोहराते हैं, बातों को दोहराते हैं, रिपीटेटिव होते हैं। उनकी ज़िंदगी में घटनाएँ भी रिपीट होते रहती है। बुधवार के दिन जिन लोगों का जन्म हुआ होता है वो लोग आर्ग्यूमेंटेटिव हो सकते हैं और लोगों को आसानी से क्रिटिसाइज़ करते हैं, आलोचना भी कर देते हैं, जिसकी वजह से उनके करीबी सर्कल में कम लोग रहते हैं। उन लोगों का लॉजिक और एनालिसिस अच्छा होने के साथ-साथ वो काफ़ी प्रोफेशनल होते हैं अपने काम में, अपने अप्रोच में, और वो लोग अपने शेड्यूल के हिसाब से अपना रूटीन मेंटेन करना चाहते हैं। मोर टू that, वो रूटीन में कॉम्प्रोमाइज़ ना करे तो एक लंबी उम्र तक वो लोग हमेशा जवान दिखते हैं। तो बुधवार के दिन जिन लोगों का जन्म हुआ है उन लोगों को मेरी ये खास सलाह है कि वो अगर डाइट और रूटीन ये दोनों चीज़ें मेंटेन करेंगे तो लंबी उम्र तक जवान यंग ही लगेंगे। बुधवार के दिन जिनका जन्म हुआ होता है उन लोगों को मैं खास सलाह देता हूं कि एक हद से ज़्यादा लॉजिक ना दौड़ाए, वरना आप खुद कंफ्यूज हो जाएंगे।
गुरुवार के दिन जिन लोगों का जन्म हुआ होता है वो लोग प्रभावशाली होते हैं, गुरुता ग्रंथि से पीड़ित भी हो सकते हैं। उन लोगों के पास काफ़ी ज्ञान होता है और वो दूसरे लोगों को गाइड करने में माहिर भी होते हैं, गाइड करते भी हैं और उनके इर्द गिर्द नेटवर्क काफ़ी अच्छा होता है। उन लोगों को मानने वाले बहुत सारे लोग होते हैं। गुरुवार के दिन जिन लोगों का जन्म हुआ है वो लोग हमेशा एक्सपांशन में बिलीव करते हैं, मतलब छोटे स्केल पे भी काम शुरू करेंगे, फिर वो उनके पास पैसा है तो वो अपने बिजनेस को एक्सपांड करेंगे, वरना लोन लेने की कोशिश करेंगे। अगर वो जॉब कर रहे हैं तो वहाँ तरक्की करना चाहेंगे, वो एक ही पोजीशन पे नहीं बैठे रहेंगे, वो ज़्यादा एग्ज़ाम्स देंगे या अपने एक्सपीरियंस को बढ़ाएंगे। और हमेशा दूसरों की मदद करने के लिए तत्पर ये लोग कभी-कभी धोखा खा जाते हैं ऐसे लोगों से कि जो हमेशा दूसरे लोगों से फ़ायदा उठाना ही जानते हैं, लेकिन गुरु अपना स्वभाव कभी नहीं छोड़ता। इसलिए अगर किसी का जन्म गुरुवार के दिन हुआ है तो उनके साथ हमेशा आपको संबंध बनाए रखने चाहिए, क्योंकि आपको उनके गाइडेंस से फ़ायदा होने की पूरी संभावनाएं रहेगी। अगर किसी का जन्म शुक्रवार के दिन हुआ है तो वो स्वभाव से ओवर प्रोटेक्टिव होते हैं, हमेशा अपने परिवार के लिए प्रोटेक्टिव होते हैं, बच्चों के लिए प्रोटेक्टिव होते हैं, घर में अगर बुजुर्ग है तो उनके लिए प्रोटेक्टिव होते हैं। उन लोगों को कला में दिलचस्पी रहती है, उनका घर आर्टिस्टिक चीज़ों से भरा होता है, इवन छोटा सा घर हो लेकिन वो साफ सुथरा और सुशोभित लगता है। शुक्रवार के दिन जिन लोगों का जन्म हुआ होता है वो लोग बहकावे में आ जाए, थोड़ी सी मोहब्बत दिखा दो और वो आपकी बातों में आ जाए, ऐसी संभावनाएं रहती है। प्रेम पाने की उनकी चाहत बहुत ज़्यादा होती है और प्रेम से ही इन लोगों को प्रभावित किया जा सकता है या इन लोगों को जीता जा सकता है। अगर वो किसी कला में दिलचस्पी ले तो जल्दी तरक्की कर सकते हैं। शुक्रवार के दिन जिन लोगों का जन्म हुआ होता है वो लोग खर्चा हद से ज़्यादा कर दे, ऐसी भी संभावनाएं होती है। तो मैं उन लोगों को सलाह देता हूं कि बड़े अमाउंट की लोन लेकर फिर हम भरपाई करते रहेंगे, ऐसा मत सोचिए। पैसा बचाने के बारे में भी आप सोचिए। शुक्रवार के दिन अगर आपका जन्म हुआ है और आप यंगस्टर्स के साथ कनेक्टेड रहेंगे तो आप में और भी निखार आएगा। शुक्रवार के दिन जिन लोगों का जन्म हुआ है वो लोग स्त्रियों से प्रभावित होते हैं या उनके करीबी सर्कल में स्त्रियां ज़्यादा होती है, या तो हो सकता है कि स्त्रियों का प्रभाव उन पर रहे या स्त्रियों के साथ उनकी एफिनिटी अच्छी रहे, and this is irrespective of their own gender.
शनिवार के दिन जिन लोगों का जन्म हुआ होता है वो लोग डिसिप्लिन्ड होते हैं। एक बार किसी चीज़ को फॉलो करना शुरू करते हैं फिर उस काम को अंजाम देने तक वो कभी भी रुकते नहीं हैं। लेकिन कभी-कभी वो प्रमादी हो सकते हैं। प्रमादी यानी कि आलसी हो सकता है कि वो ऑड टाइम पर आराम करें, ऑड टाइम पर काम करें, लेकिन उन लोगों को डिसिप्लिन फॉलो करने की ज़रूरत होती है। शनिवार के दिन जिन लोगों का जन्म हुआ है वो लोग काफ़ी पॉजिटिव हो सकते हैं अपने संबंधों को लेकर, अपने पर्सनल बिलोंगिंग्स को लेकर। वो जिन चीज़ों को या जिन लोगों को चाहते हैं उनको लेकर वो काफ़ी पॉजिटिव भी होते हैं और साथ ही में वो उन चीज़ों को बहुत ज़्यादा प्रोटेक्ट भी करते हैं। उसमें बदलाव आता है तो इन लोगों के स्वभाव में भी बदलाव आता है। वो लोग उद्यमी होते हैं, लेकिन थकान इनमें नेचुरली आ ही जाती है, क्योंकि वो लोग आव देखते हैं ना ताव देखते हैं, बस काम करते रहते हैं और फिर थक कर आराम करते हैं, सो जाते हैं। और जब वो आराम करते हैं तब घंटों भर आराम करते रहते हैं। तो जिन लोगों का जन्म शनिवार के दिन हुआ है उन लोगों को एक डिसिप्लिन्ड लाइफ जीने की ज़रूरत होती है। हाँ, एक और बात, अगर आपके बिजनेस में या आपके काम में शनिवार के दिन जन्म हुआ है ऐसा कोई व्यक्ति जुड़ा हुआ है तो इमरजेंसी में आप उस पर काउंट ऑन कर सकते हैं, क्योंकि वो व्यक्ति उद्यम करने से कभी भी पीछे नहीं हटेगा। तो इस एपिसोड में हमने कौन से वार को किसी व्यक्ति का जन्म हुआ है तो उनकी पर्सनालिटी कैसी होगी इस चीज़ के बारे में जाना। वार का महत्व मुहूर्त में भी काफ़ी होता है, फिर किसी एपिसोड में इस बारे में हम बात करेंगे। Amdavadtak की यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करिए और Amdavadtak का फेसबुक पेज लाइक करिए। ऐसे ही इंटरेस्टिंग एपिसोड्स लेकर हम आपके सामने फिर से हाजिर होंगे।
Amdavadtak.